हमारे चैप्टर का नाम फर्स्ट चैप्टर यूनिट वन चल रहा है हमारा, जिसका नाम है issue of shares. तो हम थोड़ा सा बैकग्राउंड लेके चलेंगे और मैं ये मान के चलूंगा कि बारहवीं क्लास में आपने शेयर कैपिटल अच्छे से नहीं पढ़ा है, उसी के अकॉर्डिंग मैं लेके चलूंगा। मेरी पूरी कोशिश रहेगी कि थोड़ा सा स्पीड भी बना के चले और पूरा का पूरा सिलेबस कवर भी, मतलब सारे टॉपिक्स भी होने चाहिए। सर सबसे पहले बात करते हैं, चैप्टर का नाम issue of shares है। शेयर्स का मतलब क्या होता है? टुकड़ा। और दूसरे शब्द में बोले तो यहां पे मतलब है हिस्सेदार। हिस्सेदार, ठीक है ना, यहां पे मतलब है हमारा हिस्सेदार से है। तो बड़ी सीधी सी बात है, हम पढ़ रहे हैं issue of shares, और सिर्फ ये इशू नहीं रहने वाला, इसमें शेयर्स फोरफीचर यानी कंपनी से रिलेटेड सारी बातों को देखेंगे, कंपनी से रिलेटेड सारी बातों को हम देखेंगे। ठीक है, सभी पहुंच गए हैं। नॉट विजुअल क्लियरली, बच्चे कह रहे हैं सर विजुअल क्लियरली नहीं है, एक बार बता दीजिए फटाफट से क्लियर है या नहीं है, मैं रिफ्रेश मार देता हूं। हेडिंग इज हेडिंग नहीं दिख रहा, ओके चलिए अब बताइए दिख रहा है आपको? बता दीजिए फिर मैं स्टार्ट करूं। यस, चलिए सर हम बात कर रहे हैं issue of shares का। तो शेयर्स इशू करने का हम बात करें ना, अभी हमने रिसेंटली सेमेस्टर थ्री पढ़ा है, तो वहां पे हमने देखा है कि नंबर ऑफ पर्सन यानी टाइप ऑफ ऑर्गेनाइजेशन क्या होता है। एक तो क्या रहता था हमारा, मिस्टर राम है, राम ने अपना बिजनेस स्टार्ट किया और बिजनेस करे जा रहे हैं अपना, यहां पे कोई पार्टनर नहीं होगा, इसको बोलते हैं सोल प्रोपराइटर। क्या बोलते हैं? Sole proprietor. सेकंड पॉइंट आता है हमारा सर क्या? सर सेकंड पॉइंट था राम था और मोहन था। राम और मोहन दो लोगों ने मिलके काम किया जिसे बोलते हैं पार्टनरशिप फर्म।
तो ना तो सोल प्रोप्राइटर ना ही पार्टनरशिप फर्म, दोनों में से कोई भी शेयर इशू नहीं कर सकता। शेयर इशू करने का अधिकार सभी को नहीं है। सर फिर कौन-कौन शेयर इशू कर सकता है? तो कुछ ऐसे पर्सन है जो कि शेयर इशू कर सकते हैं, उसकी हम बात कर लेते हैं। सर कौन इशू कर सकता है? तो बोला गया भैया शेयर अगर आपको इशू करना है ना तो सिंपल सी बात है, आपको पहले कंपनी बनना पड़ेगा। मैं भी चाहता हूं कि मेरी कंपनी का शेयर इशू हो, तो बोला गया पहले आपको क्या बनना पड़ेगा सर? आपको सीधी सी बात है, पहले क्या बनना पड़ेगा? कंपनी बनना पड़ेगा। मैंने बोला कि कंपनी बनने में मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है, तो कंपनी कैसे बना जाए बताइए। तो बोला कंपनी बनने के लिए आपको कंपनी का दर्जा तभी दिया जाएगा जब आप क्या करा लेंगे सर? रजिस्ट्रेशन। सर रजिस्ट्रेशन करा लेंगे तो कंपनी बन जाएंगे, लेकिन मुद्दा आता है सर कहां रजिस्ट्रेशन करवाना है? तो जवाब आया सर कंपनीज एक्ट में। यानी सर हमें कंपनीज एक्ट के अंदर अगर हमने अपने आप को रजिस्ट्रेशन करा लिया तो हम कंपनी बन जाएंगे, सिंपल सी बात है। सर कंपनीज एक्ट में जब रजिस्ट्रेशन कराने जाएंगे तो कंपनीज एक्ट के अंदर हमें तीन ऑप्शन दिए जाएंगे कि आपको क्या बनाना है, प्राइवेट लिमिटेड कंपनी बनाना है, या फिर आपको लिमिटेड कंपनी बनाना है, या फिर आपको वन पर्सन कंपनी बनाना है। यानी हमें तीन ऑप्शन दिए गए, प्राइवेट लिमिटेड बनाना है या लिमिटेड बनाना है या वन परसेंट कंपनी बनाना है। तो सबसे पहले मेरा क्वेश्चन होगा कि भैया ये सारी बातें पूछेगा कौन? तो जो पूछता है उसे बोला जाता है registrar of company, registrar of company. और रजिस्ट्रार ऑफ कंपनी को मैं शॉर्ट फॉर्म में आज के बाद बोलूंगा आरओसी। तो मैं कंपनी बनाने के लिए निकला, अपना रजिस्ट्रेशन भी करवाने के लिए निकला, मेरे सामने प्रॉब्लम क्या आ गई कि मैं अपनी कंपनी को कौन सी कंपनी बनाऊं, प्राइवेट लिमिटेड, लिमिटेड या वन पर्सन कंपनी। तो सबसे पहले समझ लेते हैं, कहा गया कि प्राइवेट कंपनी होगा, यहां पे कुछ रिक्वायरमेंट है सर, मिनिमम दो व्यक्ति होना चाहिए और मैक्सिमम जो हो सकते हैं वो दो सौ हो सकते हैं। वन परसेंट कंपनी में मिनिमम एक व्यक्ति चलेगा और जो मैक्सिमम होगा वो एक ही व्यक्ति होगा। लिमिटेड के अंदर मिनिमम जो होंगे वो सात व्यक्ति होंगे और मैक्सिमम नो लिमिट होगा। तो शेयर हमें प्राइवेट लिमिटेड, और मैं शेयर क्यों इशू करना चाह रहा हूं, क्योंकि जनरली अभी समझिएगा क्योंकि हम शेयर क्यों इशू करना चाह रहे हैं, यहां पे क्या हमारा पर्पस है। मान लेते हैं एक कंपनी हमने बना भी लिया, अब मुझे जरूरत है कितने की, पचास लाख रुपए की। पचास लाख रुपए मैं दो जगह से ले सकता हूं, एक तो मैं बैंक से लोन ले सकता हूं एक मैं बैंक से लोन ले सकता हूं, that is मान लेते हैं कि 10 परसेंट या 12 परसेंट के ब्याज पे मिलेगा, तो हर महीने मुझे इंटरेस्ट देना होगा। दूसरा, मैं इसके शेयर इशू कर सकता हूं सर, यानी मैं बाहर वालों को बोलता हूं कि भैया मेरी कंपनी के अंदर मालिक बन जाओ। तो मालिक जब आप बनते हो तो आप खुद अपना बिजनेस स्टार्ट करते हो, तो क्या आप सोचते हो कि जो पैसे लगाए वो मेरे वापसी मिलने ही चाहिए? वो तो डिपेंड करता है कि मिल भी सकता है और नहीं भी मिल सकता। तो मालिक जब बनोगे ना तो आप शेयर इशू करोगे, तो कंपनी के ना दिमाग में एक बर्डन नहीं होता। जब शेयर इशू करते हैं ना, पचास लाख रुपए मेरे पास आ गया, फ्रीली हम कहीं भी यूज कर सकते हैं, किसी को देने की टेंशन नहीं होता। इसलिए हम क्या करते हैं, कभी भी पैसे की जरूरत होता है तो शेयर इशू कर देते हैं। लेकिन सर दिक्कत ये आती है, अगर हम शेयर इशू करेंगे तो वहां ऑथेंटिकेशन आएगा, कोई हमें पैसा देगा क्यों? तो इसलिए हमें क्या करवाना पड़ रहा है, रजिस्ट्रेशन करवाना पड़ रहा है, ताकि हम रजिस्टर्ड हैं तो कोई भी हमें इजीली पैसे दे देगा। अब हमें जब पैसे लोगों से लेने हैं तो मैं एक ही से बोलूं कि भैया पचास लाख रुपए दे दे, वो तो भाग जाएगा। लेकिन मैं एक को बोलता हूं तू दस रुपए दे बस, वो फट से दे देगा। तो हम शेयर को ना बहुत छोटे छोटे टुकड़ों में बांट के बहुत सारे पब्लिक से इकट्ठा करना चाहते हैं। मान लो जैसे कि फॉर एग्जांपल आपके एक लाख फ्रेंड है और आपने सभी से पचास पचास रुपए लिए तो इकट्ठा हो जाएगा पचास लाख रुपए, और कोई भी आपको पचास रुपए देने से मना भी नहीं करने वाला। बड़ी सीधी सी बात है। तो यानी टारगेट क्या होता है कंपनी का कि हम ज्यादा से ज्यादा लोगों से छोटे से छोटे पैसे रिसीव कर पाए। तो मुद्दे की बात है सर, यहां पे तो दो सौ लोगों से कर सकते हैं, तो यहां तो फुलफिल होने वाला नहीं है। यहां पे तो एक ही दूसरे से हम बोल ही नहीं सकते, और यहां पे नो लिमिट है पैसे इकट्ठे करने का। तो यानी हम अपने सिलेबस में जो पढ़ेंगे ना वो कौन सा पढ़ने वाले हैं सर, लिमिटेड कंपनी का पढ़ने वाले हैं कि जो भी शेयर इशू किया जाएगा जनरली वो वैसे प्राइवेट लिमिटेड भी इशू कर सकता है, वन परसेंट कंपनी भी इशू करता है, मतलब वो किसी को देता नहीं, अपने जेब में लेकर रख के घूमता है, और लिमिटेड वाला किसी और को भी दे देता है मैक्सिमम केस में। तो सर हमें बोला गया रजिस्ट्रेशन कराओ, कंपनी बनाओ, तो मैंने डिसाइड किया कि मैं कौन सी कंपनी बनाने वाला हूं। मैंने डिसाइड कर लिया कि सर मैं जो कंपनी बनाऊंगा ना वो कंपनी बनाऊंगा ये वाली। जैसे ही ये कंपनी में बनाने के लिए गया, मैंने कंपनी बनाना था, किसके पास गया, रजिस्ट्रार के पास गया। रजिस्ट्रार ने क्या बोला, भैया कंपनी कौन सी बनाओगे, मैंने उसको ये बता दिया। अब रजिस्ट्रार मेरे से क्या बातें करता है, अब रजिस्ट्रार मेरे से बोलता है जाओ डॉक्यूमेंट लेके आओ, जाइए डॉक्यूमेंट लेके आइए आप, मैं आपके कंपनी को रजिस्ट्रेशन करता हूं। मैंने बोला भैया कौन कौन सा डॉक्यूमेंट, रजिस्ट्रार यानी आरओसी ने बोला सबसे पहले तो आप ये बताइए आपका नाम क्या होगा, यानी आपके कंपनी का नाम क्या रखोगे। नंबर दूसरा आप बताइए कंपनी का ऑब्जेक्ट क्या होगा। नंबर तीन कंपनी का आप एड्रेस बता दीजिए।
नंबर चार, आप कंपनी का आ, यहाँ पे मुझे एड्रेस के साथ साथ मुझे कंपनी का लाइबिलिटी बता दीजिए, कितनी लाइबिलिटी रखोगे। नंबर पाँच, आप कंपनी का शेयर कैपिटल बता दीजिए। नंबर छह, कंपनी के आप मेंबर का नाम बता दीजिए, यानी जिसे बोलते हैं ना फाउंडर है, को फाउंडर, फाउंडर, इस तरीके के शब्द सुने होंगे आपने। तो फाउंडर जो भी होगा उस केस के अंदर ये बोला जाता है कि कंपनी के नाम बता दीजिए। तो ये छह तरीके के डॉक्यूमेंट मांगेगा। पहले मैं नाम, जैसे मैंने लिख दिया, सपोज करो शिक्षा धाम लिमिटेड, मैंने नाम बता दिया। फिर वो क्या करते हैं आरओसी वाले, नाम को चेक करते हैं कहीं इससे पहले ऐसा नाम है या नहीं है। अगर इससे पहले ऐसा नाम ही नहीं है तो बोलेंगे ओके ये ये पॉइंट डन। उसके बाद ऑब्जेक्ट, मैंने बोला कि मैं क्या करूँगा यहाँ पे क्लॉथ बेचूँगा या कुछ ऐसा काम बताऊँगा जो मैं करने वाला हूँ। अगर मैंने यहाँ पे कोई इलीगल काम बोल दिया तो कंपनी मेरा रजिस्ट्रेशन करने नहीं देगा। सपोज करो मैंने बोला मैं गन सप्लाई करूँगा, तो वो मुझे देगा ही नहीं भाई। तो यानी यहाँ पे ऑब्जेक्ट भी आपको क्लियर बताना पड़ेगा, एड्रेस बताना पड़ेगा। आपने बोला मैं पाकिस्तान में बिजनेस करूँगा, बोलेगा भैया तुम तो वहीं जाओ। तो एड्रेस करने के लिए सबसे पहले क्या होगा आपका कि एड्रेस सबको बताना पड़ेगा कि इंडिया में कहाँ करने वाले हो, और एड्रेस में आपको पूरा पता नहीं देना, आपको सिर्फ स्टेट का नाम देना है यहाँ पे। इसके बाद लाइबिलिटी, भाई तुम कितना कर्जा लेके काम करोगे, यानी पहले ये भी बताना पड़ेगा। जी हाँ, आपको रजिस्ट्रेशन टाइम पे ही सारी बातों को बताना पड़ने वाला है। इसके बाद शेयर कैपिटल, सर आप उसको बताइए कितने शेयर कैपिटल होंगे। यानी सर मैंने बोल दिया, सर मैं बोल देता हूं कि मुझे 50 लाख रुपए जरूरत है, तो मैंने बोल दिया सर यहां पे मैं आज फॉर एग्जांपल 10 रुपए का एक शेयर है, मैंने बोल दिया सर 5 लाख रुपए मैं रजिस्ट्रेशन करा लेता हूं। कंपनी में आरओसी ने क्या बोला, भाई एक बात ध्यान रखना, जितने कैपिटल आप बताओगे ना इतने ही कैपिटल आपके लाइफ टाइम रहने वाले हैं, इसे चेंज नहीं करोगे बाद में। आप चेंज करने का मतलब है बहुत बड़ी सरदर्दी है, बहुत टेंशन में आ जाओगे आप। तो आप मुझे उतना कैपिटल बता दो, आपको आज 50 लाख रुपए की जरूरत है ना, तो आप पहले ही ज्यादा बता दो मुझे, और जितना ज्यादा बता दोगे फिर उसमें से धीरे धीरे आप मुझे देते रहना। तो मैंने सोचा कि मैं इसे बता देता हूं 500 करोड़ शेयर। मैंने जैसे ही उसको बताया कि सर 500 करोड़ शेयर था, उसने बोला लाओ पैसे, फिर जितने शेयर बताओगे उसके ऊपर स्टैम्प ड्यूटी लगेगा, उतने पैसे मुझे दो। तो यानी अपनी औकात में रह के उसको बताना है कि कितने पैसे आप दोगे उसे स्टैम्प ड्यूटी। स्टैम्प ड्यूटी बहुत नॉमिनल सा होता है, मान लेते हैं 1 करोड़ रुपए पे 500 रुपए ले रहे हैं सपोज करो, या 1 करोड़ पे आपका 50,000 रुपए लिया जा रहा है। हम एक स्टैम्प ड्यूटी की बात कर रहे हैं, 1 करोड़ पे कितना लिया जा रहा है, 50,000। तो आप अगर 100 करोड़ कर दोगे तो तब भी तो बहुत सारा अमाउंट आपको पहले स्टेज, इनिशियल स्टेज पे ही देना पड़ेगा। तो यानी सर आप ना कंपनी को यह भी बताओगे कि आपके नंबर ऑफ शेयर्स कितने होंगे, यानी जब शेयर कैपिटल बताओगे तो क्या बताओगे sir, number of शेयर्स। मैंने सपोज करो बोल दिया भैया 20 लाख शेयर, अपनी औकात के हिसाब से हमने बात करी और उसे बोला सर 20 लाख शेयर है, दैट इज नंबर है ये। और बोला भैया 20 लाख शेयर है तो ये भी तो बताओ एक शेयर कितने का होगा, यानी उसका फेस वैल्यू बताओ एक शेयर। मैंने बोला भैया 10 रुपए का शेयर होगा। तो मैंने जब रजिस्ट्रेशन कराया तो उनको ये दोनों बातों की जानकारी दी। क्या क्या बातों की जानकारी दी कि कितने शेयर होंगे और कितने रुपए का एक शेयर होगा। तो जो मैंने ये रजिस्ट्रेशन कराते टाइम पे बता दिया ना, दैट इज हम क्या बोलते हैं इसको, हम तीन चार नाम से बुलाते हैं इसको। एक तो इसका नाम होता है हमारा ऑथराइज कैपिटल, एक नाम होता है सर इसका रजिस्टर्ड कैपिटल, एक नाम होता है फ्लोटेड कैपिटल, एक नाम होता है नॉमिनल कैपिटल। ये होता है हमारा जो नंबर की बात कर रहा था ना, उस नंबर की बात कर रहा हूं, ये सारी बातें यहां पे है। लेकिन सर, लेकिन अगर आप बताओ कि जो ये वाला शेयर्स है, जो फेस वैल्यू है, इसको भी कुछ बोलते हैं, बिल्कुल इसको बोला जाता है फेस वैल्यू। फेस वैल्यू मतलब आपकी वैल्यू नहीं, शेयर्स की वैल्यू। दूसरा इसको बोला जाता है नॉमिनल वैल्यू, यानी सर दो चीजें इसको बोलते हैं। तो कुछ नाम टेक्निकल है, मेंबर में राम सीता मोहन जो भी है उसका मेंबर का नाम लिख दो। यानी मेरा बताने का पर्पस है, जब आपको कंपनी बनाना पड़ेगा तो ये छह डॉक्यूमेंट देना पड़ेगा। इन छह डॉक्यूमेंट को अगर मिला दिया जाए ना, जो पूछा जाता है उसे बोलते हैं memorandum of association, that is M O A, memorandum of association जिसको बोलते हैं एम ओ ए। अगर जब तक आप एम ओ ए नहीं दोगे तो आपका कंपनी रजिस्ट्रेशन नहीं होगा। मैंने ये सारे डॉक्यूमेंट दे भी दिए तो मेरा कंपनी क्या हो गया, रजिस्टर हो गया। जैसे ही रजिस्टर होगा तो मुझे क्या मिलेगा सर, रजिस्टर होते ही मुझे मिलेगा सर्टिफिकेट। सर सर्टिफिकेट किसका मिलेगा सर, कि मेरा कंपनी क्या हो चुका है। और आपको चेक करना है तो आप आरओसी की साइड पे, जिसे बोलते हैं आपका मिनिस्ट्री कॉर्पोरेट अफेयर एमसीए की साइड पे जाके नंबर डालो, मैं एक रजिस्ट्रेशन नंबर दूँगा, पता चल जाएगा। जिस प्रकार आपका मैं आधार नंबर डालूं वेबसाइट पे तो मुझे पता चल जाएगा किस नाम से है ये, तो सेम पता चल सकता है। और जैसे ही मेरा रजिस्ट्रेशन होगा, कंपनी बोलेगा मुबारक हो, अपने कंपनी के नाम के आगे अब आप क्या लगा लो, सिर्फ लिमिटेड शब्द का इस्तेमाल कर लो, यानी आपको लिमिटेड शब्द लगा सकते हो। जैसे मैंने नाम रखा एसकेडी, तो मैं एसकेडी लिमिटेड लगाने लग जाऊँगा जैसे ही मेरा रजिस्ट्रेशन कंप्लीट होगा। इसका मतलब सर मैंने यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखो तो मैं आपको बता रहा था कि मैंने रजिस्ट्रेशन कराते टाइम पे एक मेजरली क्या किया, मैंने कुछ शेयर्स रजिस्ट्रेशन कराए थे।
सर कुछ शेयर्स रजिस्ट्रेशन कराए थे और शेयर्स जो थे, अब शेयर्स क्या होता है, कुछ बच्चे पूछ सकते हैं कि सर शेयर्स क्या होता है। शेयर्स नॉर्मल एक क्या होता है, कागज का टुकड़ा होता है जिसको हम रजिस्ट्रेशन कराते टाइम पे करते हैं। और अब आज के टाइम पे ना ये फिजिकली बिल्कुल भी नहीं रहा, ये सारा इलेक्ट्रॉनिक मोड में हो गया है, लेकिन स्टिल अभी भी फिजिकल होता है। इसके ऊपर कंपनी का सब कुछ लगा होता है, यानी कंपनी की कॉमन सील लगी होगी, कंपनी का नाम होगा, कंपनी का सिग्नेचर होगा, कंपनी का नंबर ऑफ शेयर्स कितने दे रहे हैं, आपका नाम क्या है, सीरियल नंबर क्या है, ईच एंड एवरीथिंग आपको गिवन होगा। अगर मैं आपको थोड़ा सा शेयर्स का दिखा दूं कि सर शेयर्स कैसा होता है, तो शेयर सर्टिफिकेट आप गूगल करेंगे तो इजीली मिल जाएगा। शेयर सर्टिफिकेट तो देखिए किसी ने किसी का बहुत सारी कंपनी का ये देखिए, ये सारे क्या है हमारे शेयर सर्टिफिकेट है। कोई क्लियर सा दिखा दे भैया, हो जाओ क्लियर। ये कौन सी कंपनी है, चलिए ये दिखा देते हैं। ये रेड कॉन का कोई शेयर है, ये रहा शेयर्स, ये रेड कॉन का कोई शेयर्स है, ये शेयर सर्टिफिकेट है। जब आप खरीदते हो ना किसी कंपनी से तो काइंड ऑफ इसी टाइप का आपको मिल जाता है। इसमें क्या क्या मेंशन होता है सर, ये प्रूफ है कि आपने कंपनी में पैसे लगाए। हो सकता है क्लियर ना हो, यहाँ पे आपका इक्विटी शेयर कितने हैं, कितने नंबर है, जैसे एक उसका फेस वैल्यू कितने हैं, सर्टिफिकेट नंबर यहाँ पे गिवन होगा, registration number, each and everything. और कंपनी का यहाँ सिग्नेचर होता है, डायरेक्टर का सिग्नेचर होता है, मैनेजिंग डायरेक्टर का सिग्नेचर होता है, सब चीजें होता है। और ये प्रिंटेड फॉर्म में होता है। तो जो ये पर्चा फॉर्म फिल करके आपको दे दिया, दैट इज शेयर सर्टिफिकेट. आपको ये क्या मिल जाएगा, शेयर सर्टिफिकेट मिल जाएगा। बड़ी सीधी सी बात है। सर शेयर सर्टिफिकेट मिलेगा तो कंपनी कहां से देगी ये शेयर सर्टिफिकेट, जो कंपनी ने क्या करवाया हुआ है, ऑथराइज कैपिटल। बड़ी सीधी सी बात है, authorise capital. Sir authorise capital क्या होता है? ऑथराइज कैपिटल का मतलब जिस शेयर से कंपनी में अपने आप को रजिस्ट्रेशन करवाया होगा उसको बोला जाएगा sir authorise capital. Sir authorise capital कितने तरीके का होता है, इसके क्या यूज है? जैसे फॉर एग्जांपल मैंने अपने आप को रजिस्ट्रेशन करवा लिया 50 लाख शेयर से, ये नंबर है, और इसका फेस वैल्यू कितना है सर? फेस वैल्यू मैंने बोला 10 रुपए, एफ वी फेस वैल्यू क्या है हमारा 10 रुपए। तो शेयर्स कितने का था 50 लाख, फेस वैल्यू कितने का था सर 10 रुपए। इसका मतलब टोटल पैसा मैं कितना इकट्ठा कर सकता हूं, 50 लाख इंटू में 10 रुपए, 5 करोड़। अब मेरा मन नहीं है कि अभी 5 करोड़ जरूरत ही नहीं है कंपनी को, क्यों ले? तो कंपनी ने इस 50 लाख में से सपोज करो क्या करा, इशू कर दिए, यानी पब्लिक को बोला कि भैया आ जाओ मेरी कंपनी के शेयर खरीदो और मैं सिर्फ 1 लाख शेयर बेचना चाहता हूं।
तो कैसे बेचा जाता है? कंपनी क्या करता है? पब्लिक के, पब्लिक को बताने के लिए बैंक के अंदर इंफॉर्मेशन देता है, बैंक के अंदर आपका वहाँ एडवर्टीजमेंट करता है, टीवी में एडवर्टीजमेंट करता है, इंटरनेट पे एडवर्टीजमेंट करता है कि हम अपनी कंपनी का शेयर बेचना चाहते हैं, जिसे खरीदना है वो खरीद सकते हैं, जिसको हम आईपीओ के नाम से भी जाते हैं, इनिशियल पब्लिक ऑफर। मैं बेचने के लिए गया एक लाख शेयर, तो इसको ना टेक्निकल लैंग्वेज में क्या बोलेंगे हम? इशूड शेयर, इशूड शेयर, या फिर बोलेंगे offer to public, offer to public. Sir ये थोड़ा सा टेक्निकल वर्ड है जो कई बार सवाल के बीच में आएगा, आप समझिएगा। जैसे ही मैंने बोला ऑफर टू पब्लिक, अब पब्लिक खरीदने की कोशिश करेगा तो तीन सिचुएशन यहाँ क्रिएट हो सकते हैं सर। सर तीन सिचुएशन कौन से क्रिएट होंगे? या तो पब्लिक पूरे एक लाख खरीद लेगा, या तो पब्लिक क्या करेगा, मेरी कंपनी के एक लाख शेयर पूरे के पूरे बाय कर लेगा, बोलेगा भी जी मुझे शेयर चाहिए, अब एक पब्लिक हो चाहे सौ पब्लिक हो, तो एक लाख अगर बाय करने के लिए तैयार है तो ऐसे केस में कहेंगे ये हो गया हमारा फुल्ली सब्सक्राइब, फुल्ली सब्सक्राइब। इसको क्या कहने वाले हैं हम? फुल्ली सब्सक्राइब। जैसे ही फुल्ली सब्सक्राइब हो जाएगा, मान लेते हैं कुछ पब्लिक ने बोला भैया हम तो एक लाख शेयर लेने वाले ही नहीं है, हम तो आपसे सिर्फ नब्बे हजार ही शेयर लेंगे, सिर्फ नब्बे हजार ही शेयर खरीदेंगे। यानी मैंने पब्लिक को बोला भैया खरीद लो मेरी कंपनी के शेयर, खरीद लो खरीद लो खरीद लो, लेकिन हुआ ही नहीं ऐसा। उसने क्या कहा, भैया हम पूरे शेयर नहीं लेने वाले, सिर्फ नब्बे हजार ही शेयर लेंगे, इससे ज्यादा नहीं लेंगे। इसको बोलेंगे under subscribe, under subscribe. Under subscribe का मतलब क्या हुआ सर? कम। फुल्ली सब्सक्राइब का मतलब पूरा। लॉ ने देखा भैया अंडर सब्सक्राइब हो रहा है, लॉ ने बोला भैया हम एक रूल बनाने जा रहे हैं कि अंडर सब्सक्राइब की भी एक लिमिट होगी, एक हद होगी, इससे कम अगर आपकी कंपनी के शेयर पब्लिक ने डिमांड किया तो मान लेंगे आपकी कंपनी का कोई वजूद ही नहीं और आपकी कंपनी को इशू करने नहीं दिया जाएगा। लॉ ने रिस्ट्रिक्शन लगा दिया, कानून ने बोला कि आपका 90% शेयर कम से कम बिकना चाहिए। अगर 90% शेयर बेचने में कामयाब हो गए तभी आप आगे फर्दर प्रोसेस में जा सकते हो, नहीं तो आपकी कंपनी का रजिस्ट्रेशन मतलब शेयर इशू करने नहीं दिया जाएगा, कैंसिल हो जाएगा। सर अगर मैं यहाँ पे बोलता कि एक लाख में से अस्सी हजार शेयर मेरे पास आए हैं तो कंपनी को ये शेयर इशू करने का कोई अधिकार नहीं रहता, क्योंकि मिनिमम कितना चाहिए? 90% मिनिमम सब्सक्रिप्शन। ऐसा भी पॉसिबल है पब्लिक ने बोला कि भैया एक लाख दस हजार दे दो, ऐसा भी पॉसिबल है कि पब्लिक ने बोला कि एक लाख दस हजार शेयर दे दो।
तो हम ऐसा थोड़ी है, जितना हमने पता है क्या, हमने रजिस्ट्रेशन करवाया था पचास लाख, तो मैंने सेबी से हाथ जोड़, सेबी से भी और कंपनी बोर्ड से भी हाथ जोड़ के मैंने प्रार्थना करी थी कि मेरी कंपनी के शेयर को क्या कर दो, रजिस्टर कर दो, ठीक है। अब मैं जब इससे बेचने भी जाऊँगा ना निकाल के, तो ऐसा नहीं रजिस्टर्ड हो गया तो जैसे मर्जी बेच दे। पहले मैंने सोचा कि कितना बेचूँगा, एक लाख, तो मैं आरओसी के पास जाऊँगा और प्रार्थना करूँगा उससे, सर मैं एक लाख शेयर बेचने जा रहा हूँ, जो आपने रजिस्ट्रेशन करा बेच दूँ? वो कहेंगे जी हाँ बेच दो, तो मैं एक लाख बेचने के लिए चला जाऊँगा। लेकिन पब्लिक को बोला जाता है कि सात दिनों के अंदर आप जो जो अप्लाई करेंगे अप्लाई कर सकते हैं, बाद में हम देखेंगे किसको देना है किसको नहीं देना। तो सात दिनों के अंदर हो सकता है मेरी कंपनी की पॉपुलैरिटी बहुत ज्यादा हो और आपने बहुत सारे लोगों ने मिलकर शेयर क्या कर दिया हो, अप्लाई कर दिया हो, तो मेरे पास तो नंबर ऑफ शेयर ज्यादा ही आ जाएँगे, लेकिन मैं देने के लिए सिर्फ कितना मेरे पास राइट है, सिर्फ एक लाख ही मैं दे पाऊँगा। तो जब ज्यादा शेयर आ जाते हैं ना, तो इस कॉन्सेप्ट को कहते हैं ओवर सब्सक्राइब, इसको बोलते हैं हम ओवर सब्सक्राइब्ड। यानी सर कुछ हमने वर्ड देखे हैं, टेक्निकल वर्ड है जो कि आपको थोड़ा रिमाइंड करा रहा हूँ। सबसे पहले देखा ऑथराइज कैपिटल। ऑथराइज कैपिटल क्या होता है? वो शेयर होता है जिससे कंपनी अपने आप को रजिस्ट्रेशन करवा देता है। कहां पे? रजिस्ट्रार ऑफ कंपनी के पास। फेस वैल्यू क्या होता है? एक शेयर का जो प्राइस हम डिसाइड करते हैं उसे क्या बोला जाता है? Face value. ओवर सब्सक्राइब क्या होता है? जितने शेयर हमने ऑफर किया पब्लिक को उससे ज्यादा पब्लिक ने मांग लिया तो ओवर सब्सक्राइब, उससे कम मांग लिया तो अंडर सब्सक्राइब, जितना किया उतना ही मांग लिया तो फुल्ली सब्सक्राइब बोला जाएगा। अच्छा, इसके बाद और कुछ भी है? बिल्कुल, जब आप शेयर को इशू करेंगे ना तो आपके पास दो ऑप्शन है। शेयर्स को जब आप इशू करेंगे ना तो दो ऑप्शन है सर। कौन कौन से दो ऑप्शन है हमारे पास? नंबर वन, आपके पास दो ऑप्शन है सर, या तो आप एक ही बार में उनसे पैसे मांग लीजिए या फिर आप टुकड़ों में मांगिए। यानी एक ऑप्शन है कि पब्लिक से आप शेयर इशू करने का मतलब क्या है, आप कंपनी को बोल रहे हैं कि मेरी कंपनी में पैसे लगाइए, तो या तो हो सकता है जो दस रुपए का एक शेयर था ना, जिसे हम फेस वैल्यू बोल रहे थे, मैंने आपने बोला भैया मुझे पाँच शेयर चाहिए, मैंने बोला लाओ भाई पचास रुपए, तो इसका मतलब एक ही बार में मैं दस रुपए मांग रहा हूँ, दैट इज लमसम। और एक आप मेरे दस रुपए फेस वैल्यू है और आपने बोला मुझे कितने चाहिए, पाँच शेयर चाहिए, मैंने बोला भैया दस रुपए तो मैं एक साथ नहीं मांग रहा हूँ, मैं पहले अभी दो ही मांग रहा हूँ, दस में से दो ही मांग रहा हूँ, तो आप दस रुपए दे दो मुझे। यानी अगर मैं दो या तीन मांग रहा हूँ तो आप मुझे कितना दे दो, पंद्रह। यानी जब हम दस रुपए को टुकड़ों में मंगवाएँगे तोड़ तोड़ के, तो दैट इज इंस्टॉलमेंट में। तो हम कैसे मंगवा सकते हैं सर? इंस्टॉलमेंट में। हमारे सिलेबस के अंदर लमसम वाला बहुत कम ही देखने को मिलेगा क्योंकि वो होता नहीं है और रियल लाइफ में इंस्टॉलमेंट होता नहीं है।
ठीक है ना। रियल लाइफ में क्या चलता है सर, लमसम ही चलता है हमेशा। और क्वेश्चन में हम क्या करेंगे, सिर्फ और सिर्फ इंस्टॉलमेंट। इंस्टॉलमेंट का मतलब क्या है सर, जैसे मान लेते हैं दस रुपए का शेयर है तो मैं उसको ना तोड़ के मंगवाऊंगा। दस रुपए के शेयर को मैं बोलूंगा भैया थोड़ा धीरे धीरे दो, एक साथ पैसे का क्या करूंगा, जैसे जैसे जरूरत पड़ेगा। इसके पीछे भी लॉजिक है कि मेरा अंडर सब्सक्राइब होने का डर रहता है ना, तो अंडर सब्सक्राइब होने का डर जब रहता है तो ऐसे सिचुएशन में मैं कोशिश यही करूंगा कि जो मेरा शेयर है वो ज्यादा से ज्यादा बिक जाए। अगर नब्बे परसेंट नहीं बेच पाए तो दिक्कत हो जाएगी। तो आपके पॉकेट में अगर दस रुपए है और मैं एक रुपए मांगू पहले, बोलूं नौ बाद में देना, तो आपकी परचेसिंग पावर बढ़ जाएगी। कितने खरीद पाओगे, दस शेयर। लेकिन मैंने बोला भैया तो मेरे कितने शेयर बिक गए एक तरीके से, दस बिक गए, और आपके पॉकेट में दस था, दस बिक भी गए। अब मेरे को दस बेचना है, अभी इंस्टेंट बेचना है, आपके पॉकेट में ही दस रुपए, मैंने बोला भैया दस रुपए इकट्ठे देने होंगे, तो आप कितने खरीद सकते हो, ज्यादा से ज्यादा एक। तो यानी जितना ज्यादा पैसा मांगूंगा ना मैं, तो उतना कम आने के चांसेस है, लेकिन जितने तोड़ के मांगूंगा उतने ज्यादा आने के चांसेस है। इसलिए अब मोबाइल फोन, टेलीविजन, जो भी कार, मोटर व्हीकल, इतने सारे क्यों आ गए इंडिया के अंदर, क्योंकि ये किस्त पे लेते हैं, इसलिए ज्यादा लोग खरीद लेते हैं। अगर लमसम पेमेंट बोले ना कभी भैया एक साथ पेमेंट हो, तो सड़कों पे से कार नजर आना बंद हो जाए, बहुत रेयर, मतलब लाइफ जो है वो बहुत ज्यादा, इतना ज्यादा नहीं कि हर बच्चे के हाथ में मोबाइल हो या इतना ज्यादा टेक्नोलॉजी फुल नहीं रहने वाला, क्योंकि हम किस्तों पे ज्यादा चीजें ज्यादा खरीद लेते हैं, क्योंकि हम ये सोचते हैं, इंटेंस ही ये रहता है कि भैया हम बाद में दे देंगे ना पेमेंट धीरे धीरे करके, तो ऐसे ही यहाँ पे ज्यादा बिक जाता है। तो सर यहाँ पे पता है मुद्दे की बात ये आती है कि सर आप कितने टुकड़ों में मांग सकते हो, कोई लिमिट विमिट है या नहीं है? तो बोला गया सर हाँ बिल्कुल लिमिट है। यहाँ पे बोला गया कितने टुकड़ों में मांग सकते हो, तो टुकड़ों में मांगने की बात करा जाए तो बोला पहला जो पैसा आएगा ना, पहला पे, पेमेंट आएगा वो आप जो मर्जी मांगिए, हमें मतलब नहीं है, लेकिन लेकिन पांच परसेंट से कम का नहीं होना चाहिए, लेकिन पांच परसेंट से कम का नहीं होना चाहिए। कॉर्पोरेट की बुक, कॉर्पोरेट की बुक भाई जे आर मोंगा है। तो बड़ी सीधी सी बात है कि पांच परसेंट, पांच परसेंट का मतलब क्या है सर कि आप ना पहली बार जो पैसे मांगेंगे ना, दस रुपए का है उसका एक टुकड़ा बोलेंगे भैया जाओ थोड़े कम लियो पैसे, तो पांच परसेंट से कम मत मांगना, यानी आप एक रुपए मांगना चाहते हो मांग लो, दस रुपए का एक रुपए कितना होता है, दस परसेंट के बराबर होता है। अब दस रुपए का पांच परसेंट कितना होता है, पचास पैसे के बराबर होता है। अगर मैं बोलूं कि भैया तीस पैसे दे दो तो अलाउड नहीं है, यानी मैं मिनिमम कितना मांग सकता हूं, पांच परसेंट। मैं यहां पे मैंने सपोज करो क्या दो रुपए मांग सकता हूं, गवर्नमेंट ने बोला जी दो रुपए तो मांगिए, पांच परसेंट से तो ज्यादा ही है, दो रुपए आप मांग सकते हैं। मैंने ठीक है ओके, मैं कितना मांग रहा हूं आपसे, पहली बार दो रुपए, कुछ समय के बाद आप और लेके आइएगा, मैंने बोला कुछ समय के बाद कितना लाना है ये भी बता दो। बोल, मैंने बोला कि तीन रुपए ले आइएगा। फिर बोला कुछ समय के और बाद ले आओ, मैंने बोला एक रुपए ले आओ। फिर मैंने बोला कुछ समय के बाद और ले आओ, मैंने बोला दो और ले आओ। फिर मैंने बोला कुछ समय के बाद और ले आओ, मैंने बोला एक और ले आओ। तो क्या ये टोटल दस हुआ? तीन दो पांच एक सात दो नौ और एक दस हो गया क्या पूरा ये? तीन दो पांच एक छह दो आठ और एक नौ अभी भी बच गया। इसका मतलब सर एक और मांग सकते हैं, मैं इसको दो कर देता हूं, ज्यादा लंबा लेके नहीं जा सकता। तो सर मांगने की बात करें ना कि कितना मांगा जा सकता है, तो नो लिमिट, आप कितने भी इसके टुकड़े करके मंगवा सकते हो। लेकिन पहला टुकड़ा जो होगा वो पांच परसेंट, दूसरे टुकड़े को आप तीस पैसे मंगा लो, बीस पैसे मंगा लो, सौ नंबर कर दो, कोई फर्क नहीं पड़ता। अब इन सभी का ना लॉ मेकर ने नामकरण कर रखा है। बोला गया पहली बार जो होगा ना उसे हम बोलेंगे शेयर एप्लीकेशन, उसको बोलेंगे शेयर एप्लीकेशन का पैसा। पहली बार जो होगा उसको बोलेंगे सर शेयर एप्लीकेशन। सर जो दूसरी दूसरी बार होगा ना उसे हम नाम देंगे, हमेशा वही रहेगा, शेयर अलॉटमेंट। शेयर अलॉटमेंट इनका नामकरण है ये। इससे ये अंदाजा होता जाता है कि ये भैया ये मांग रहे हैं। मैंने बोला अलॉटमेंट का पैसा लेके आओ जाओ, तो आप तीन रुपए लेके आओगे। मैं बोलूं एप्लीकेशन का लेके आओ तो आप कितना लेके आओगे, दो रुपए। इसके बाद का जो होगा ना उसे क्या बोलेंगे सर, हम उसे बोलेंगे शेयर, शेयर फर्स्ट कॉल। इसके बाद जो होगा ना उसको बोलेंगे शेयर सेकंड कॉल। इसके बाद जो होगा उसे क्या बोलेंगे सर, शेयर थर्ड कॉल। लेकिन ये लास्ट है तो लॉ मेकर ने इसका एक और नामकरण कर दिया, बोला भैया लास्ट है तो लास्ट वाले का एक और बढ़िया सा नाम दे दिया जाए। बोला इसको या तो आप थर्ड कॉल बोल दो नंबरिंग के हिसाब से, या फिर आप इसे क्या बोल सकते हो सर, फाइनल कॉल। इसे क्या बोल सकते हो आप, फाइनल कॉल बोल सकते हो। यानी जब शेयर्स को हम टुकड़े में मंगवाते हैं ना तो हर टुकड़े का अपना नाम है। पहले क्या होगा शेयर एप्लीकेशन, फिर क्या होगा हमारा शेयर अलॉटमेंट, इसके बाद के जो टुकड़ा होगा वो first second third fourth five six चलता जाएगा। तो यहां तक बातें क्लियर हुई हमें कि सर लमसम हुआ, लमसम का मतलब सर कितने लेके आने हैं घर से आपको बताओ, पूरे दस रुपए। जाइए पूरे दस रुपए लेके आइए अपने घर से, बात खत्म। इसे बोला जाएगा लमसम। और टुकड़ों में मंगाएंगे तो पहले को बोलेंगे एप्लीकेशन, दूसरे को बोलेंगे हम अलॉटमेंट, तीसरे फर्स्ट सेकंड थर्ड चलता जाएगा। अब सर इसकी हमें क्या करनी है, जर्नल एंट्री करनी है। एक्चुअल में हमारे सवाल जो ये चैप्टर है ना वो पूरा जर्नल एंट्री बेस पे, तो इसमें क्या करना है हमें, जर्नल एंट्री करना है। लेकिन कुछ और टर्म्स आपको जानना जरूरी है सर, कुछ और टर्म्स जानना जरूरी है, जैसे कि कुछ और टर्म्स की बात करें, जैसे कि फॉर एग्जांपल कंपनी कंपनी ने, मैं इसको ना इसके लिए बात कर रहा हूं, इसके लिए मैं कोई बात ही नहीं करूंगा क्योंकि ये आता ही नहीं क्वेश्चन है, तो मैं क्वेश्चन एक करके दिखाऊंगा, मैं सारी बातें इसके लिए कर रहा हूं, यानी ये जो मैं लिख रहा हूं ये इसके लिए लिख रहा हूं। कंपनी ने ना आपसे बोला कि आप एक काम करिए, आप मुझे पैसे दीजिए। कंपनी ने बोला आप मुझे पैसे दीजिए। मैंने बोला कौन से पैसे देने हैं? उसने कहा कंपनी ने कि आप ये पैसे दीजिए मुझे, आप यहां का पैसे दे दीजिए मुझे, आप यहां का भी पैसे दीजिए मुझे, मतलब थोड़े थोड़े समय के बाद मांगते गए, और यहां का भी पैसे दीजिए और यहां का भी पैसे दीजिए। यानी देखा जाए तो कंपनी ने क्या करा, हमसे कुछ पैसे मांगे और धीरे धीरे करके कुछ पैसे मांगे गए। तो अगर मैं देखूं धीरे धीरे करके कुछ पैसे मांगे गए तो कितने मांगे गए? सारे मांग लिए उसने, कुछ भी नहीं छोड़ा। अगर धीरे धीरे की बात करें तो कितने मांगे गए सर? सारे ही मांग लिए, कुछ भी नहीं छोड़ा इन्होंने। दिक्कत इसमें नहीं है कुछ नहीं छोड़ा, इसका कोई नाम है क्या? जब ऐसा क्या पता चले कि हम क्या बोले इसको, कुछ तो नाम होना चाहिए ना। तो यही नाम बात करने वाले हम कि जब इसको बोला गया तो क्या नाम होगा और इसको बोला गया तो क्या नाम होगा। तो जब कंपनी से सारे मांग लिए गए तो इसको बोलेंगे कि कंपनी ने कॉल्ड अप किया। तो जब कंपनी पैसे मांगती है किससे, अब आप लोग जैसे ही हमारी कंपनी में पैसे लगाओगे ना तो आपका एक प्यारा सा नाम होगा जिसको बोलेंगे हम शेयर होल्डर। आपका नाम राम मोहन सिंह जो भी है उससे मतलब नहीं है, आपको एक नाम दे दिया गया क्या है, शेयर होल्डर। तो कंपनी जब शेयर होल्डर से पैसे मांगेगी तो क्या बोलेगी, कॉल्ड अप। तो यहां पे कितनी कॉल्ड अप है सर? यहां पे कॉल्ड अप पूरे दस रुपए, यानी आपसे पूरे दस मांग लिए, दो भी मांग लिए, तीन भी मांग लिए, एक भी मांग लिए, ये भी मांग लिया। सपोज करो कंपनी थोड़ा सा आप पे मेहरबान हो जाए, कंपनी ने बोला भैया ये दो, भैया ये दो, और ये भी दे दो, और ये भी दे दो, ये मत दो, ये मांग लेंगे आपसे बाद में। तो यहां पे कॉल्ड अप क्या होगा बताओ? यहां कॉल्ड अप क्या होगा दूसरे वाले केस में सर? आठ रुपए। यानी जितना पैसा कंपनी मांग ले, देने की बारी नहीं कह रहा मैं, जितना पैसा कंपनी मांग ले उसको क्या बोलेंगे, कॉल्ड अप। सर यहां पे जैसे ही कॉल्ड अप हुआ ना तो एक सिचुएशन और यहां जनरेट हो गया सर, जो कंपनी ने नहीं मांगा, अनकॉल्ड। दूसरे वाले केस को देखो तो अनकॉल्ड, मैं अगर यहां पे देखूं तो सर कंपनी ने ये भी मांगा, ये भी मांगा, ये भी मांगा, और ये बोलता है मत दो, मत दो, मत दो, कोई बात नहीं, ये वाला तो मैंने एक्स्ट्रा लगा दिया है। तो तीन कंपनी ने नहीं मांगा, सिर्फ दो मांगा। तो यहां पे अगर मैं कहूं ना, दो चीजें पूछता हूं, अनकॉल्ड कितनी है जो कंपनी ने नहीं मांगा, ये तीनों पार्ट यानी पांच रुपए। अनकॉल्ड कितनी है? पांच रुपए। और कॉल्ड अप कितनी है?
पाँच रुपए। मैं थोड़ा सा चेंज कर दूँ क्योंकि ये पाँच पाँच हो गए, कंफ्यूजन ना बन जाए, ये भी मांग लिया। अब बताइए थोड़ा चेंज हो गया। अनकॉल्ड कितनी बची और कॉल्ड अप छह रुपए, ठीक है ना। अनकॉल्ड को ही पता है हम क्या बोलते हैं, एक और नाम से जाना जाता है अनकॉल्ड को रिजर्व कैपिटल। अनकॉल्ड को ही हम क्या बोलते हैं, reserve capital. Sir reserve capital क्या होता है, जो हम पैसा नहीं मांगते ना इससे, तो उस सिचुएशन के अंदर कंपनी कभी भी आपसे ये पैसा मांग सकती है जब कंपनी को जरूरत लगेगा, तो अपने कैपिटल को इसने रिजर्व कर दिया कि भैया ये तो कभी हम मांग ही सकते हैं, तो इसको बोला जाता है क्या सर, रिजर्व कैपिटल। इसको बोला जाता है रिजर्व कैपिटल। ये हमारा क्रॉस था, राइट था, राइट था। यानी अनकॉल्ड कैपिटल का एक और नाम आ गया सर, क्या नाम आ गया इसका, रिजर्व कैपिटल। अब बात करते हैं शेयर होल्डर के पॉइंट ऑफ व्यू से। हमने तो मांग लिया, लेकिन शेयर होल्डर का अपना अपना ओपिनियन है कि भैया क्या देना चाह रहा है, क्या नहीं देना चाहिए। शेयर होल्डर ने बोला मैं ये भी दे रहा हूँ, मैं ये भी दे रहा हूँ, मैं ये भी दे रहा हूँ, ये भी दे रहा हूँ, मैं सब दे रहा हूँ, जो जो मांगा आपने मैं सब दे दूँगा। तो शेयर होल्डर के पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो यहाँ बनेगा पेड अप, पेड अप बनेगा। तो शेयर होल्डर ने कितने पैसे दे दिए अगर गिनो तो आप टर्म्स में तो पूरे दस रुपए, तो इसे क्या बोलेंगे, पेड अप। पूछ रहे हैं फर्स्ट क्लास जतिन, यस अभी फर्स्ट क्लास है ये, तो पेड अप कितनी है हमारी, दस रुपए। इसके बाद देखा जाए पेड अप के बाद हम आगे की बात करें इसके अंदर, तो जरूरी नहीं है कि पेड अप पूरा ही हो। कई बार शेयर होल्डर क्या कर सकता है, थोड़ा सा पैसे देने से ना हाँ के सिचुएशन क्रिएट कर सकता है। शेयर होल्डर पैसे देने से ना हाँ की सिचुएशन क्रिएट कर सकता है। मतलब सर मान लो शेयर होल्डर ने आपको ये दे दिया, ये दे दिया और ये दे दिया और बोला आप पैसे ही नहीं है, अब नहीं दूँगा मैं। तो यहाँ पे अगर सिचुएशन देखें ना तो क्या सिचुएशन बन रहा है यहाँ पे सर, यहाँ पे बन रहा है हमारा पेड अप। बताओ पेड अप कितना है, छह रुपए। और यहाँ पे अनपेड भी बन रहा है, क्या बन रहा है, अनपेड। अनपेड कितना बन रहा है, चार रुपए। सर अनपेड को ना एक बहुत ही अच्छे शब्द में और भी बोला जाता है। अनपेड जब भी होता है ना तो उसको एक नया नाम दे दिया जाता है, लॉ मेकर बोलता है भैया ये अनपेड है ना तो ये इसका मतलब तुम्हारा रह गया कॉल्स इन एरियर। अनपेड और कॉल्स इन एरियर एक ही बात है, मैंने जितने मांगे आपने नहीं दिए तो अनपेड बोल लो या फिर क्या बोल लो, कॉल्स इन एरियर। इस पे एक कहानी है कि सर कॉल्स इन एरियर हो गया तो आपने तो कंपनी का मजाक बना दिया, हम मांग रहे हैं, हम आपको बोलते हैं होमवर्क करके लाइए, आप बोलते हैं हम तो नहीं करके ला रहे, तो क्या हो रहा है ये?
मजाक ही चल रहा है ये तो। तो यहाँ पे क्या है, क्या बोला इसने कि भैया तुम पैसे लाओ, आप नहीं दे रहे, तो इसका मतलब शेयर होल्डर तुम कंपनी के साथ ऐसे करोगे तो हर कोई ऐसे ही करेगा। तो बढ़िया क्या है, आपके ऊपर पनिशमेंट दिया जाए, तो आपसे हम इंटरेस्ट लेंगे, आप मत दो पैसे, हम आपका क्या करेंगे, इस पे इंटरेस्ट लेंगे। सर इस पे इंटरेस्ट भी लेंगे? जी हाँ, इंटरेस्ट लिया जाएगा। लॉ मेकर ने कह रखा है कि इस पे इंटरेस्ट इतना होगा। तो लॉ मेकर कहता है कि भैया अगर किसी ने लॉ के अंदर लिखा हुआ है तो ठीक, नहीं लिखा हुआ तो जो परसेंटेज मैं अभी बता रहा हूँ वही होगा। कहां पे बताया? टेबल एफ में। टेबल एफ के अंदर परसेंटेज बता दिया कि भैया आपसे लेंगे दस परसेंट का ब्याज, बात खत्म, आप मत दो, हम आपसे क्या लेंगे, दस परसेंट का ब्याज। अब अगर आप बोलते हो सर कि मैं ब्याज भी नहीं दूंगा, अगर आप बोलते हो मैं ब्याज भी नहीं दूंगा और मैं पैसे भी नहीं दूंगा, जो करना है कर लो, फिर मैं आपसे सर्टिफिकेट लूंगा, फाड़ दूंगा, बोलूंगा तुम्हारा मेरा कोई रिश्ता बचा ही नहीं, सीधी बात। सर्टिफिकेट ले लूंगा, बोलूंगा आप मेरी बात ही नहीं मान रहे, आप कंपनी को कंपनी नहीं समझ रहे, तो मैं आपके सर्टिफिकेट लेके उस सर्टिफिकेट को फाड़ दूंगा और फिर बोलूंगा राम राम। और ऐसे सिचुएशन में जो आपका शेयर है वो हो जाएगा शेयर फोरफीचर। यानी सर जब आप पैसे नहीं दोगे, बार बार बोलने पे नहीं दोगे, तो हम आपके शेयर सर्टिफिकेट ले लेंगे और आपका रफा दफा करेंगे, रजिस्टर्ड ऑफ मेंबर जहां आपका नाम लिखा था हमने उस नाम को काट देंगे और आपके शेयर हमारे पास आ जाएंगे। तो फोरफीचर का मतलब होता है जब्त करना। तो मैं जब्त क्या कर सकता हूं? तो जो आपने नहीं दिया वो तो मैं आपके पॉकेट से छीन ही नहीं सकता, जो आपने दे दिए वो मेरे पास है। तो शेयर फोरफीचर कितना हो सकता है? ये हो सकता है जिसपे राइट लगा हुआ है। तो यानी इसी क्वेश्चन को मैं आगे लेके चलूं, मैं एरो की कर देता हूं, एक ये फोरफीचर होगा, एक ये फोरफीचर होगा, एक ये फोरफीचर होगा, ये तो हो ही नहीं सकता। तो कितने रुपए शेयर फोरफीचर हो जाएंगे? यानी सर एक बात तो फैक्ट हो गया कि अनपेड जितना हमारा पेड अप होता है उतना ही फोरफीचर होता है। मैच कर लो आप चाहे यहां, जितना पेड अप होगा उतना ही क्या रहेगा हमारा फोरफीचर रहेगा। कुछ शेयर होल्डर बड़े अमीर होते हैं, अमीर मतलब वो बोलते हैं क्या एक रुपए दो रुपए की कहानी लगा रखी है, मेरे से एक बार इकट्ठा पैसे लो ना और खत्म करो कहानी को, ना मैं परेशान हूं ना आप परेशान हो। तो कुछ शेयर होल्डर होते हैं अमीर। अमीर का मतलब सर वो क्या कहना चाहते हैं, मान लेते हैं एक शेयर होल्डर मिला मुझे और मैंने शेयर होल्डर को कहा कि भैया शेयर होल्डर तुम ये पैसे दे दो, तुम ये पैसे दे दो और ये पैसे दे दो, ये अभी जरूरत नहीं है मत दो, अभी जरूरत नहीं है मत दो। यानी शेयर होल्डर से कॉल किया, किसने कॉल किया सर? कंपनी ने कॉल किया। कंपनी ने क्या कॉल किया आपके सामने है, या फिर मैं इसको ऐसे बना देता हूं कि कंपनी ने कॉल किया कंपनी ने कॉल किया, सर ये ये पैसे दो, लेकिन शेयर होल्डर ने बोला भैया हम झंझट में नहीं पड़ना चाहते, आपके इन चक्करों में मेरा समय का बहुत नुकसान होगा, आप बार बार दोगे, फिर ये करो, फिर ये फॉर्मेलिटी, वहाँ साइन वहाँ साइन, हम इन चक्करों में नहीं पड़ेंगे। हम एक काम करते हैं, आपको आपको अभी पैसे दे देते हैं, हमारे पास अभी पैसे की कमी है नहीं, तो चलिए आपको पेमेंट करते हैं। शेयर होल्डर ने बोला भैया तू ये भी ले, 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 बात खत्म। यानी शेयर होल्डर ने जितना कंपनी ने मांगा उससे ज्यादा दे दिया। तो यहाँ शेयर होल्डर का अगर मैं बोलूं पेड अप कितना है, कितना दिया, तो दस रुपए, और कॉल्ड अप कंपनी का कितना था, छह रुपए। यहाँ पे शेयर होल्डर ने एक्स्ट्रा पैसे दिए, यानी जितना मांगा भी नहीं वो भी एक्स्ट्रा दे दिया, तो उसे बोलेंगे calls in advance. Calls in sir कितने होंगे कॉल्स इन एडवांस? चार रुपए। कॉल्स इन एडवांस कितने होंगे? चार रुपए। लॉ मेकर कहता है भैया जब शेयर होल्डर ने पैसे नहीं दिए थे तो आपने बोला था कि मजाक लगा रखा है, पैसे नहीं दे रहे, बार बार मांग रहे, आपने क्या लगवा दिया उसके ऊपर? इंटरेस्ट लगवा दिया। अब आपको जब शेयर होल्डर ने पैसे दे रखे हैं तो आपने मजाक लगा रखा है, उसके रख लिया, उसके वापस करो, उसके क्या करो, आपको कोई एक्स्ट्रा पैसा दे जाएगा तो इसका मतलब आप अपने पास रख लोगे, ईमानदारी तो कुछ दिखाओ। कंपनी ने बोला भैया हम वापस नहीं करेंगे लेकिन आगे उससे नहीं मांगेंगे। बोला अच्छा, यानी उसका पैसा आप इस्तेमाल करोगे, तो जो पैसा आपने उससे लिया है ना, तो अगर वो नहीं देता तो उसके ऊपर हमने फाइन लगाया इंटरेस्ट के रूप में, अगर आप उसके पैसे रख के चल रहे हो तो हम आपसे भी इंटरेस्ट लेंगे। यानी सर जो कॉल्स इन एडवांस होगा ना उसके ऊपर इंटरेस्ट चार्ज किया जाएगा। कितना लगेगा? बारह परसेंट। यानी शेयर होल्डर की गलती हो तो देगा दस परसेंट, कंपनी की गलती हो तो देगा, क्योंकि कमाई ज्यादा कंपनी की होती है ना, शेयर होल्डर की कितनी कमाई होगी, तो छोटा मोटा इन्वेस्टर रहता है। तो सर उसको इंटरेस्ट कितना देना पड़ेगा? बारह परसेंट के हिसाब से इंटरेस्ट देना पड़ेगा। ये कहाँ लिखा हुआ है सर? टेबल एफ के अंदर, कंपनी लॉ के अंदर ये पहले से प्री डिसाइडेड है। ऐसा नहीं है कि ये ऐसे, ये पहले से डिसाइडेड है। पहले पुरानी किताबों में छह और पांच का चला करता था, वो बंद हो चुका है। तो कुछ बच्चे ऐसे भी हैं, यूट्यूब पे वीडियो डालता हूं तो पुरानी वीडियो अगर देख रहे होंगे तो वहां पे छह पांच मिलेगा, वो छह पांच नोट करके अगर एग्जाम में लिख के आ जाएँगे तो छह पांच नंबर हो जाएगा उनका। तो इसलिए भाई कॉर्पोरेट के अंदर, इनकम टैक्स के अंदर सिलेबस दिन पर दिन बदलता जाता है, तो लेटेस्ट क्लासेस को देखिए। मैं बच्चों को यही रिकमेंडेशन करता हूं, गूगल से डरिए, क्योंकि गूगल पे आप लोगों का इतना विश्वास हो गया जितना माता पिता पे विश्वास नहीं रहा है। गूगल पे बच्चे ज्यादा विश्वास करने लग गए हैं आजकल, वो लिख देते हैं। एक जगह मैं क्लिनिक में गया था, तो क्लिनिक में डॉक्टर के पास गया था, तो वहाँ उन्होंने बड़े अच्छे वर्ड में लिखा था कि कृपया करके गूगल पे आप जो भी मेडिसिन वगैरह देखते हैं उसको देखकर डॉक्टर ना बने, हम इतनी 24 से 25 साल मेहनत के बाद डॉक्टर बनते हैं तो हमारी नॉलेज और गूगल की नॉलेज में आसमान जमीन का फर्क है। गूगल में वही बातें लिखी होती है जो कोई ना कोई टाइप करता है या कोई ना कोई फीड करता है, है तो वो मशीन, ऐसा तो नहीं है। तो सेम ऐसे कई बार हम क्या गलती कर लेते हैं इनकम टैक्स में, कॉर्पोरेट में, गूगल पे लिख दिया साहब। भैया अगर आपको इसकी सही डिटेल जानकारी चाहिए ना तो जिसने बनाया है उसके घर पे जाइए। इसको बनाया किसने? एमसीए ने बनाया है। तो आप मिनिस्ट्री कॉर्पोरेट अफेयर्स के वेबसाइट पे जाइए, कंपनी लॉ के वेबसाइट पे जाइए, वहाँ सारी बातें ऑथेंटिकेटेड और अपडेटेड मिलेंगी। आप गूगल पे जाएँगे तो वहाँ पे शायद ना मिले। जैसे कि आप कई बार एप्लीकेशन पे कितने परसेंट होता है, आप कई बार ढूंढते ढूंढते परेशान हो जाएँगे, शायद पांच परसेंट वाली बात ना मिले। ओवर सब्सक्राइब क्यों होता है हमारा, इसकी भी बारे में इंफॉर्मेशन ना मिले। तो इस बात का ध्यान रखिएगा आप कि गूगल पे करने से बेटर है कि आप या तो कोई अच्छे राइटर की किताब देख लीजिए और उसके हिसाब से पढ़िए तो ज्यादा बेटर है। चलिए सर, हमने क्या क्या देखा इसमें बेसिक सा, जितना पैसा कंपनी मांग लेती है, कंपनी बोलती है तू इधर मुझे इतने पैसे दे, कॉल्ड अप। अब जितने पैसे मांगे वो कॉल्ड अप। अब कई बार ऐसा हो सकता है कंपनी ने पूरे पैसे मांग लिए दस के दस, जैसे पहले वाले एग्जाम्पल में कंपनी ने कितने मांगे सर, पूरे दस, तो यहाँ बोलेंगे फुल्ली कॉल्ड अप। ये नए नए शब्द हैं, थ्योरी आ जाता है इसमें से, वर्ड को समझिए, कुछ नहीं है ये, बस क्वेश्चन में आ जाता है सर फुल्ली पेड अप क्या बार बार पूछते हैं, इसलिए मैं पहले ही पहले बेसिक टर्म्स खत्म करना चाहता हूँ। और सर जितना शेयर होल्डर ने क्या करा, जितना कंपनी ने अगर कम कॉल्ड किया है तो उसे क्या बोलेंगे, यहाँ पे कॉल्ड अप कितना था हमारा, कॉल्ड अप एट। इसका मतलब जब कंपनी जितने पैसे मांग लेती है दैट इज कॉल्ड अप, और उसके अंदर दो हो सकता है, या तो फुल्ली कॉल्ड अप हो सकता है या पार्टली कॉल्ड अप हो सकता है। अगर फुल्ली कॉल्ड अप हुआ तो कोई बात नहीं, लेकिन पार्टली कॉल्ड अप हुआ तो पार्टली कॉल्ड अप के बाद जो मांगा नहीं गया उसको क्या नाम दे देते हैं हम, अनकॉल्ड कैपिटल, या फिर उसको क्या बोलते हैं, रिजर्व कैपिटल बोला जाता है। इस बात को ध्यान रखिएगा, उसको क्या बोला जाता है, रिजर्व कैपिटल। जैसे इस एग्जाम्पल के अंदर मैंने लिया, कंपनी ने ये मांग लिया, ये मांग लिया, ये मांग लिया, ये दोनों बोलते हैं मत दो, अभी जरूरत ही नहीं है, तो इसका मतलब कंपनी ने अनकॉल्ड कैपिटल भी किया हुआ है। अनकॉल्ड कैपिटल का मतलब कंपनी ने नहीं मांगा। मैं पूछूँ कि बताओ कंपनी का कितना अनकॉल्ड कैपिटल है, कितना अनकॉल्ड कैपिटल है, तो इसका मतलब जो कंपनी ने नहीं मांगे उसको बताओगे अनकॉल्ड कैपिटल के अंदर। Sir paid up share holder के पॉइंट ऑफ व्यू से, मैं कम शेयर होल्डर ने कंपनी ने मांगे थे, शेयर होल्डर ने सारे दे दिए, तो उसको पेड अप दस रुपए है, तो इसको एक और नाम दे देते हैं क्या, फुल्ली पेड अप भी कह देंगे, फुल्ली पेड अप। अब ऐसा भी हो सकता है कि कंपनी ने मांगे पूरे, शेयर होल्डर ने नहीं दिए, तो उसमें अनपेड बोला जाएगा। अनपेड कितना है हमारा यहां पे एग्जांपल में चार रुपए, और अनपेड का एक मॉडर्न नेम है जो कि लॉ में ज्यादा से ज्यादा हम सवाल में यूज करेंगे, calls in arrear. Calls in arrear में अगर हमारी बातें नहीं मानेगा तो हमसे फाइन लिया जाएगा, और हम गरीब है, कितना फाइन लिया जाएगा, दस परसेंट। इसके बाद शेयर फोरफीचर हो जाएगा। अगर तब भी वो इंटरेस्ट भी नहीं देता तो हम क्या करते हैं, उसका शेयर फोरफीचर कर देते हैं। लेकिन शेयर फोरफीचर करने से पहले प्रायर हम इंटीमेशन देते हैं चौदह दिन का कि भैया तेरे शेयर फोरफीचर होने वाले हैं, फटाफट से तू अपने पैसे जमा करा, नहीं तो हम फोरफीचर कर लेंगे। ये सारे लॉ के लैंग्वेज है, आपने थर्ड सेमेस्टर में पढ़ा होगा कंपनी लॉ के अंदर ये सारी बातें। तो बाकी जो कंपनी लॉ आपने थर्ड सेमेस्टर में पढ़ा है ना, एज इट इज अब सब कुछ हम यहाँ पे अप्लाई करने वाले हैं किसके अंदर, सेमेस्टर फोर के अंदर। तो सर शेयर फोरफीचर कितना हो गया हमारा, छह रुपए। जितना नहीं दिया उसने, नहीं दे रहा बार बार, तो उसको क्या करेंगे, फोरफीचर कर लेंगे। लेकिन जो नहीं दिया वो फोरफीचर नहीं होगा, जितना उसने पेमेंट कर दिया वो फोरफीचर हो जाएगा। अब कंपनी ने कॉल किया छह रुपए, शेयर होल्डर ने कितने दे दिए, दस रुपए, तो इसका मतलब शेयर होल्डर ने कंपनी को एक्स्ट्रा पैसा दे दिया। कितना एक्स्ट्रा पैसा दे दिया, चार रुपए। इस चार रुपए को बोलेंगे कॉल्स इन एडवांस। जब कॉल्स इन एडवांस कंपनी ने हमारे पैसे रख लिए तो अब हम कंपनी से ब्याज लेंगे, दैट इज कितने परसेंट के हिसाब से होगा हमारा, ट्वेल्व परसेंट। कौन बोलता है ये ट्वेल्व परसेंट वाली बात, टेबल नंबर एफ इस बात के बारे में बताता है। तो कुछ एक बेसिक टर्म्स है यहाँ पे जो कि आपने देखा, और इसमें कोई डाउट है तो आप पूछ सकते हैं। फिर हम आगे जर्नल एंट्री के फॉर्मेट पे जाने वाले हैं। मैं एक जगह इसको दिखाने की कोशिश करता हूं, दिख जाए। चलिए फिर हम जर्नल एंट्री, इसमें किसी को डाउट है तो फटाफट जितने बच्चे बता दीजिए।